हेलो दोस्तों नमस्कार कैसे हो आप लोग आई होप कि आप सो बढ़ियाई होंगे आज का इस वीडियो में फ्लाट पूट का मेडिकल के बारे में आप बीकुल डिटेल में जनने भाल लेए अक्चुली कितने टाइप का फ्लाट पूट होता है हमारा जो फ्लाट पूट वो कौन सा टाइप का है हमारा जो फ्लाट पूट है वो exercise के जरिये ठीक हो सकता है कि नहीं और वो क्या-क्या exercise है जिसको हम करने से फ्लाट पूट ठीक हो जाएगा और defense में फ्लाट पूट को क्यों accept नहीं करता दोस्तो इससे पहले अल्री मेडिकल को पर पांच वीडियो बना चुका हूँ जैसे कि आपका हो गया tattoo, teeth, knock, knee, eye और private part के बारे में जिसका कोई भी doubt ही इस चीज के बारे में तो channel में वीडियो है मैं बिल्कुल detail में बता है, मैं वीडियो में जा के उसको watch कर सकता है और उसका problem मालूम करके उसका treatment करके medical तक बिल्कुल बहुट हो सकता है क्योंकि medical होने में अभी 2 मेना जैसा time बचा हुआ है दोस्तो वीडियो को सुरू करने से पहले जो मेरे चैनल में नहीं है प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करने वीडियो को like करने दोस्तों से शेयर करने आप लोग वीडियो देखते हो लेकिन लाइक सब्सक्राइब नहीं करने ख़यर हो जाते थे lot पेर का हुहां पर सेपना जाता था उस रेख हो पता कर थे ठीए क्या होता है कि जаж नेती जुवच पानी का जो सेप तुरहती सुक जाता है जैसे कि आप सही से ँसको देखने पाते तो आप किया करना होगा जिस पानी में पेर को गिला कर रहें हैं मिरा आ princess Is looking और पेपर रखे जा कर आराम से खाड़े ओजाना यह से करने साब आपको क्या फाइदा होगा साइब मेरिया हमेसे कर सकते हो नहीं तो उसका फोटो खीज के फिजियो तेरपिस डॉक्टर या किसी को भी उसको भेज के आप सजेशन ले सकते हो यह तो हो गया पहला तरीका दूसरा देखिए जिसका भी फ्लाट फूट का जिसका नॉर्माल फूट होगा उसका आंकेल से एडी तो बिल्कुल ए करते हैं और तिसरा तरीका जिसका भी जो जैसे नॉर्माल खड़े हो तो आपका मान लीजए और खड़ेवे का पेर है तो पेर के नीचे है यहां आपका तीन अंगुटा एसे आराम से घुशना जाई है तो भी आपका पूटे नर्माल है अगर आपका पेर एसे संद्रू बन जाता है यहाँ पर आंगुटा नहीं गूश्ता है तो आपका फ्लाटपूर के कि करते चले हम जानते हैं कि यह आपका पेर हो गया, यह तोग को गया यह आपका एरि हो गया और यह आपका आकेल हो गया जैसे ही आपका यह जो नॉर्माल फूट है इसके नीचे जैसे कि आपको आर्ज दिखता है जैसे कि आपका पूरा बड़ी का बजन आंकेल के जरी आपका फूट को अपर आता है आपका फूट के नीचे जैसे ही आर्ज रहता है जैसे प्रेसर आता है वो स्प्रिंग के जैसे में बढ़ जाता है जैसे कि आपर प्रेसर नहीं आता है यह हमार नॉर्माल फूर्ट हो गया जिसका भी फ्लाट पूर्ट होता है उसका क्या होता है कि उसका पेर प्रस समतल रहता है आंकल का जो बीच वाला हडी जमिन के लगने जैसा रहता है उसे क्या होता है कि जैसे हम हमा आपका प्रेसर आता है और इसी होता है इसलिए defense में जिसका फ्लॉट उससको आकसर नहीं करता है क्योंकि आप लोग को पता होगाcros comparison Act Kit एसा duty है जहां पर आठ घंटा से लेकर 12 गंट तक हड़े रहे कर डिउटी करना पडता है नहीं तो कहिंन लॉंग दिस्टाइस को पैदलताए करना पड़ता है अगर किसका फ्लाट पूट का दिक्षबत होगा तो इसको यसा बहुत सारा प्रोब्लेम होता है जिसके चलते डीफेंस में फ्लाट पूट को आक्षेब नहीं करता है तो दोस्तों चलिये हम देखते हैं कि सक्षाष़ कि ताइब होता है दोस्तों फ्लाट फूट अक्च्वाली में दो टाइपका होता है एक तापका हो गया फेक्सिबूल दुस्रा गया रीजीट जितना भी सिस्बूल फ्लाटपूट है वह 100% एक्पहती हो जाता ठीक ही जिसने जिट फ्लाटपूट हो यह वह का यह ठीक नहीं होता उसके लिए आपको सर्जरी करना पड़ेगा तो हम कैसे पता करेंगे कि हमारा जो फ्लाट पूट है वह फेक्सिबल है या रिजीट है देखिए जिसका भी फेक्सिबल फ्लाट पूट होगा जब बेठा हो नर्माल टाइम में उसका जो पेर के नीचे जो अर्च बनता है नर्माल फूट जएशा उसको आर्च दिखेगा इसे कि हमारा सबी कि भ इसे सब्लाओर है घृउट फ्लाट फूट होका नर्माल टाइम में वह आर्च उसको दिखेगा जैसे भ फूर्ट समतल रहेगा चाहे वो बेठा हो या खड़े हो और आपको एसा वला फूर्ट है तो आपका रिजीट फ्लाट फूर्ट है जो कि मैक्सिमुम एसा जरी ठीक नहीं होता है उसके लिए आपको सर्जरी करना पड़ेगा देखिए अगर आपका फेक्सिबल फ्लाट फू आपको बताया अभी आपका जो आर्च बैठने के टाइम में दिखता है जैसे खड़े हो जाते हो आर्च समतल बन जाता है इसा आपको क्या पता चलता है आपका आर्च तो है लेकिन जो आर्च का मसल वो इतना स्ट्रॉंग नहीं है हमको कुछ एक्सराइज को फलो करके उस मसल को स्ट्रॉंग करना पड़ेगा रिकिसर श्लिपर पेंट श्लिपर में पहले से आस ने रहता है तो हमको आको सब्सक्राइब करना है तो हमको क्या करना पड़ेगा आप ऐसा बला सुपीष को डीम श्यांच इंश पmezते हैं यापका सीट्ई में आराम से ब्सक्री मिल ज करते हैं जो कि आपको आच सपोटर मिल जाएगा जी आपको पेर शाहां समतल बनाता यह वहां सपस्ता कि ए बहुते हुं अगर एशा वाला सू आप खरीद नहीं पाते हो आपकर पास Hosponster के अंदर एक showels ल को अलेके मुझी के पास जाना पिक्चर में देख सकते हूं तो उसको बोल के यहां पर जो आर्च वाला एरिया है यहां पर एक स्पॉंज को सिलाई कर देना जैसे कि वो आर्च सपोटर बन जाएगा आप एसा कर सकते हो नहीं तो अनलाइन में बहुत सारा ऐसे आर्च सपोटर और सिलिकन आर्च जैसे जेली जाए विल्कुल सब जैसा म मिल जाएगा उसको आप सू के नीचे या सॉक्स में डालके इन्सोल करके आपको दीन भर पहें सकते हो कोई भी दिकत नहीं होए क्योंकि वह बिल्कुल सब्ट है ऐसा करने से आपका जो आर्च का सपोटर बन रहे मतलब बनेगा जैसे कि आपको पेर समतल नहीं होगा यह त सहरे कर सकते हो नहीं तब पीचर में देख सकते हो आपको इतना बड़ा बांस लेना है आपको गोल सा एक बांस लेना है बांस को एक समतल जमीन पर रखके उसके ओपर खड़े हो जाना है आप पीचर में देख सकते हो एसे ही आपका आर्च को उसके अपर लेके खड़े हो और देखे एसे अब नर्माल खड़े रहोगे तो आपको एक पोल हो एक इसके सहरे खड़े हो जाना है और उसको आगे भीचे एसे आराम सा थोड़ा तो रोल करना है एसे करने से उसको क्या होगा ओ जो आर्स का एरिया है वहाँ पे बहुत दर्ध होगा कम से कम इसको पांच म करना देखे दर्ध होगा तभी ये काम करेगा जैसे ही आप जीμ में जाके बाजु के लिए आप ड्रॉम बेल मारते हो बाजु में पेन होता है तभी आपका बाजू फूलता है बैसे ही जो एक्सरसाइज वहाँ प धाल करता है ये आपका होगी एकसरसाइज उसको कम से कम 5 मिन्ट उससे ज़्याद आप कर पाते हो तो पीडिया आपका मर्जिन लेकिन कम से कम पांस मिन्ट करना जो दूसरा एक्सराइज यह कोई सा भी एक बॉल ले लेना क्रिकेट बॉल नहीं तो मार्केटेज में जो मिलता है स्माइल बाल बॉल ले लेना वह जो आपका में जो फोल्डिंग एक्सराइज देखिए आपके घर में जो जमीने जमीन के पर एक टावल को बीचा देना थाल को बीचा आगे उसके आपर एसे खड़े हो जाना टावल के ओपर खड़े हो जाना खड़े हो कि आपका जो आगे वाला जो फिंगर है फिंगर से टावल को एसे फो करना और आप जैसे ही जाके सुभा कोई भी फीजियल अक्वेटी करते हो तो आप रonning करते हो या कूछ कूछ पी करते हो तो आपको देखिए आपको वहाँ पे Пр jakby फ्लाट पूट धानों करते है जिसका भी फ्लाट फूट धूट धूट प्सितूट देख dispal Stebust तरीके से देर से लेकर दो मिनात्र फ़लो करेंगे तो 100% आपका जो फेक्सिबुल फ्लाट फूट हुए उसमें सुधार आ जाएगा अनलाइन से सही बताया आप जो आर्च सपर्टर नहीं तो इन्सोल आर्च नहीं तो सिलिकन आर्च कुछ भी लेकर आपको यूज कर सकते हो इस ट्यूप के अगर सही से फ़लो करेंगे तो देर से लेकर दो मिनात्र 100% ठीक हो जाएगा दोस्तों आज का वीडियो एहीं थक था वीडियो आपको थोड़ा सा भी इन्फरमेट लगा तो प्लीज यार वीडियो को लाइक करना सस्क्राइब कर देना और दोस्तों कोई भी डाउट वे इस चीज़ के बारे में तो कमेट करना उसका आंसर में दे दूँगा और नेक्स्ट वीडियो कौन सटावी पर होना चा करने के लिए आपको बहुत बहुत धान्याबाद मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में